जिस लड़की ने की प्रत्वी शौ से हाथा पाई उसका रवी किशन और निरववा से है खास कनेक्शन भाई को करनी थी शुमन गिल के साथ ओपनिंग पर दूसरी गिल के साथ उलजे मचा बवाल कार का तूटा शिशा, बैट सी हुई लड़ाई, कलब बन गया खारा, सेलफी नहीं, विवात की जड़ है ये वो लड़की जिसके इंस्टाग्राम पर लाखो फॉलोवर्स हैं, डांस वीडियो देखकर फैंस मंत्र मुग्द हो जाते हैं वो प्रत्वीशो के साथ सेलफी के लिए भिलेगी, ये सुनकर थोड़ा बात पच नहीं रही है इसलिए हमने जब रिसर्च किया, तो कुछ ऐसी बाते पता चली, जिससे सुनकर आप भी दंग रह जाएंगे ये वीडियो देखिए, कैसे प्रत्वीशो उस लड़की के हाँ से बेजबॉल बैट शीन रही है इस लड़की का नाम है सपना गिल, इसलिए लोग इस वीडियो पर ये भी लिख रहे हैं कि भाई को शुमन गिल के साथ ओपनी करनी थी, लेकिन वो ना हुआ, तो दूसरी ही गिल के साथ उलज गए पर ये मजाग की बात है, असल बात ये है कि इस हाता पाई का सेलपी के लाबाग कुछ और भी कनेक्शन है ये लड़की दरसल सोशल मीडिया इंफ्लिएंसर है, और इससे पहले इसने भोचपुरी फिल्म काशिय मरनात में रवी किशन के साथ काम किया है और उसके बाद निरहुआ चलल लंदन में भी एक्टिंग की थी, पर भोचपुरी फिल्मों में शायद इतना सिक्का नहीं जमा तो सोशल मीडिया पर संसनी मचाने लगी सपना के वकील का कहना है कि उसके पास जीने खाने भर की ही पैसे हैं, वो फाल्तू के मसलों में नहीं पढ़ना चाहती थी गल्ती प्रत्वी शौकी है, पर इसमें एक और कहानी ये है होटल में खाना खाती वक्ते प्रत्वी ने एक सिल्फी दे दी थी, जब बात और सिल्फी की हुई, तो उन्होंने मना किया अंदर प्रत्वी के दोस्तों से सपना गिल और उसके दोस्तों की बहस हुई उसके बाद अंदर से मैनेजर ने सपना गिल को भगा दिया पर ये लोग घर नहीं गए बलकि होकी और बेसबॉल बैट लेकर प्रत्वी शौक का इंतिजार करने लगे जैसे ही वो बाहर निकले कार के शीशे तोड़े बवाल किया और फिर पचास हजार रुपए भी वांगे जिससे दो सवाल खड़े होते हैं पहला ये कि क्या लड़की और उसके दोस प्रत्वी को बदनाम करने का डर दिखा कर उगाही करना चाते थे और दूसरा क्या लड़की ने जान बूच के लड़ाई इसलिए की ताकि वो फेमस हो सके लोग उसे सर्च करें फिर उसकी फैन बढ़े अब इसका पता पुलिस की पूस्ताश में चलेगा लेकिन एक सवाल जो सब के मन में है वो ये है कि मामला अंधेरी वेस्ट से थाना च्षेतर का था तो फिर ओशिवारा पुलिस ने केस की उदर्च किया हम ये नहीं कहते कि प्रत्वी शो की बिलकुल भी गलती नह लेकिन जितने वीडियो अब तक सामने आए हैं उससे यही कहानी दिखती है कुछ लोग कहते हैं प्रत्वी शो इन दिनों परेशान चल रही हैं अठारा महीने पहले उन्हें टीम इंडिया की जर्सी पहनने का मौका मिला था फिर वंडे में उन्हें टीम में चुना तो गय पर मैच खिलने का मौका नहीं मिला तो उदास हो गए उससे पहले गल्फिंड से ब्रेक अप की बज़े से परेशान थे पर वैलेंटाइन डे के मौके पर अब नेत्री निधी तापडिया को अपनी वाइब बताया लेकिन थोड़ी ही दरबात पोस्ट डिलीट कर लिखा य प्रतिवी शौ की तरह ही कहानी इशान किशन के साथ भी पटना में हुई थी वहां तो इशान को 20 सड़कप लोगों ने पीट दिया और वो लोग ये भी नहीं जानते थे कि आप क्रिकेटर हैं इसलिए कहते हैं बड़ा बनना बड़ी बात नहीं है बलकि उसको बरकरार पड़ाई में गलती किसकी है क्या खिलारियों को ना कहने का हक नहीं है या फिर वो पार्टी करना ही चोड़ दें बिरो रिपोर्ट ग्लोबल भारत टीवी